आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pregnancy में आपको मूली खाना चाहिए या फिर नहीं, और अगर आप मूली खाते हैं तो इसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं और क्या नुकसान हो सकते हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि मूली खाने के नुकसान भी हैं अगर आप pregnancy में मूली खाती हैं तो। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी, तो अंत तक ज़रूर देखें। सबसे पहले बात करेंगे मूली खाने के फ़ायदे के बारे में, इसके बाद बात करेंगे मूली खाने के नुकसान के बारे में। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं मूली खाने के फ़ायदे के बारे में। सबसे पहला है पाचन तंत्र को मजबूत बनाने में, यानी कि अगर आप सीमित मात्रा में pregnancy में मूली खाती हैं तो ये आपके पाचन तंत्र को तंदुरुस्त बनाता है, आपके गैस की समस्या को कम करता है। और आपको बहुत बार ये भी लग रहा होगा कि गैस की समस्या को कम कहाँ करता है, बढ़ा देता है, यानी बार-बार गैस बनने की समस्या हो जाती है, लेकिन ऐसा नहीं है, वो आपको पचाने में ही हेल्प करता है, जिसकी वजह से ऐसी चीज़ें हो रही होती है। बट ये आपके पाचन तंत्र को मजबूत करता है और इसमें फाइबर होता है तो ये आपके कब्ज की समस्या को भी दूर करता है। अगला फ़ायदा है कि उन्हें यूरिनरी इन्फेक्शन से बचाया जा सकता है, यानी जिन महिलाओं को यौन संबंधी किसी भी तरह की समस्या है तो उन्हें pregnancy में मूली ज़रूर खाना चाहिए। अगर वो खाती हैं तो आपको इस तरह की समस्या जो भी हो रही है इससे आपको बचाव होगा, तो आपको यहाँ पर मूली खाना चाहिए, ये आपके लिए फ़ायदेमंद है। अगला जो फ़ायदा है ये आपको तनाव से बचाता है, क्योंकि आपको पता है कि pregnancy में तनाव कितना ज़्यादा होता है और अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेती हैं तो आपको मूली खाना चाहिए। और ये आपको बैक्टीरिया से भी बचाता है, तो आपको दो दो फ़ायदे हो जाएंगे। एक तो आपका तनाव कम होगा, क्योंकि इस समय मूड स्विंग तो बहुत ज़्यादा होता ही होता है, तो आपको मूली खाना चाहिए। दूसरा, आपके बैक्टीरिया से लड़ने में भी आपको बहुत हद तक मददगार होता है, जो आपको रोगों से बचाएगा। अब बार-बार बीमार पड़ना, सर्दी जुकाम लगना, ये सारी चीज़ें होती है, तो यहाँ पर आपको मूली खाना चाहिए। अगला फ़ायदा है इसमें विटामिन सी होता है, और विटामिन सी आपको पता ही होगा कि ये त्वचा के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। यानी कि अगर आपको किसी भी तरह की त्वचा से संबंधी किसी भी तरह की शिकायत है, पैरों का फटना, हाथों का फटना, दांत से खून आना या पिंपल्स होना, बाल झड़ना, किसी भी तरह की प्रॉब्लम आपको इस तरह की देखने को मिल रही है और pregnancy में ये सब चीज़ें बहुत आम हो जाती है, तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है आपको तो आप मूली खाएं। मूली आपके लिए यहाँ बहुत फ़ायदेमंद होगा और आपको इन सारी चीज़ों से छुटकारा पाने में भी मदद करेगा और आपके स्किन को भी अंदर से निखारने का काम करता है ये। pregnancy में मूली खाने का अगला फ़ायदा है कि ये आपकी हड्डियों को मजबूत करता है, क्योंकि इसमें पोटेशियम पाया जाता है। ये आपके रक्तचाप को भी नियंत्रित करता है, यानी कि आपके रक्तचाप को ना ऊपर जाने देगा ज़्यादा या ना नीचे जाने देगा, तो ये मतलब बेहतर होता है। दूसरा क्या होता है कि आपके दिमाग को, को भी अच्छे तरीके से काम करने में बहुत ज़्यादा मददगार होता है, तो काफ़ी हद तक ये फ़ायदेमंद है अगर इसको सही तरीके से खाया जाए तो। देखिए, जैसे कि मैंने बताया था कि इसके फ़ायदे हैं और इसके नुकसान भी हैं, तो चलिए बात करते हैं कि pregnancy में अगर आप बहुत ज़्यादा मूली खाती हैं तो इसके क्या नुकसान हो सकते हैं। अगर आप pregnancy में मूली खाती हैं और वो ज़्यादा मात्रा में खाती हैं तो इसमें पोटेशियम होता है और पोटेशियम की मात्रा बढ़ सकती है, जिससे कि किडनी की समस्या हो सकती है, हृदय संबंधी शिकायत भी आपको देखने को मिल सकती है और इसमें फाइबर भी होता है, तो अगर आप बहुत ज़्यादा मूली खाएंगी तो आपको पेट फूलने, गैस की समस्या ज़्यादा बढ़ जाएगी। यानी एक लिमिट में खाएंगी तो फ़ायदेमंद है, लेकिन अगर लिमिटेड से ज़्यादा हो गया तो आपको गैस की समस्या ज़्यादा देखने को मिल सकती है। बहुत ऐसे भी लोग हैं जो प्रेग्नेंसी में अगर बहुत ज़्यादा मूली खा लेते हैं तो उन्हें पेट फूलने की समस्या भी देखने को मिल सकती है। तो अगर आपको इस तरह की समस्या देखने को मिल रही है तो आप मूली कम खाएं या फिर सीमित मात्रा में खाएं, या फिर अगर और भी ज़्यादा प्रॉब्लम आपको हो जाती है थोड़ा बहुत खाने पे भी, तो आप कोशिश करें कि इसे ना खाएं। यानी आपको अगर ये ठीक है, आपके लिए सूट कर रहा है तो आप इसे खा सकती हैं, आपको किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुँचा रहा है, गैस नहीं बन रहा, एसिडिटी नहीं हो रही, प्रॉब्लम नहीं हो रहा किसी तरह का, तो आप खाएं। और अगर प्रॉब्लम देखने को मिलता है तो आप इसे खाना बंद कर दें। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।